उत्तर प्रदेश के जालोन में एक प्रेमी को अपनी प्रेमी का के घर जाकर छुप छुप कर मिलना महंगा पड़ गया गाउवालों ने यूवक को जबरन पकड़कर उसकी शादी करा दी बिचारा यूवक शादी ना करने के लिए गाउवालों के सामने लाख मिनत्य करता रहा लेकिन गाउवालों ने एक न सुनी पूरा मामला चुरकी थाना छेतर के गाउव मुस्मर्या का है कानपुर देहाद की रहने वाली एक लड़की यहाँ अपने मामा शिफशंकर के घर आई थी चंदर शेकर से उसका पिछले एक साल से प्रेम प्रसंग चल रहा था बुद्वार की शाम लड़की ने उसे मिलने बुलाया चंदर शेकर कॉलिज से लोटकर प्रेमिका से मिलने पहुँचा दूनों जब मिल रहे थे तो वहाँ किसी ने उन दोनों को देख लिया और लड़की के मामा को इसकी सूचना दे दी परीजनों ने मौके पर पहुँचकर दोनों को पकड़ लिया दोनों को गाउन लाया गया और लड़के के घरवालों को भी इस बारे में जानकारी दी गई लड़के के घरवाले पहुँचे तो पहले तो उन्होंने लड़की के पक्ष का विरोध किया बाद में पंचायत बैठी और दोनों की शादी का फैसला किया गया फिर दोनों की शादी करवाई गई और उसका वीडियो बना कर लड़की पक्ष ने सोशल मीडिया पर वारल कर दिया मामने की जानकारी होने पर पुलिस भी मौके पर पहुँची किसी भी तरफ से कोई शिकायत ना मिलने के चलते पुलिस भी वापस लोट आई क्योंकि प्रेमी प्रेमिका दोनों ही एक जाती से हैं इसलिए किसी के भी परिवार को इस शादी से ही कोई अतराज नहीं हुआ कर्कारी हो नहीं ही वाघन हमों है जो शाल नहीं हुआ है